Jabalpur हाईकोर्ट के आदेश पर जमीन का कब्जा दिलाने तहसीलदार सहित पुलिस प्रशासन का अमला नर्मदा नगर गोहलपुर में पहुंचा। इसके बावजूद दोनों पक्षों में हंगामा देखते हुए कब्जा दिलाने की कार्रवाई सोमवार तक टाल दी गई है। दोनों पक्षों के लोग बड़ी संख्या में मौके पर पहुंचे हुए थे। विवाद की स्थिति बनते हुए देखकर तहसीलदार सहित पुलिस का भारी बल भी मौके पर मौजूद रहा। करीब चार घंटे तक कब्जा दिलाने का प्रयास होता रहा, पर विवाद को देख कब्जे की कार्रवाई सोमवार के लिए टाल दी गई है। नर्मदा नगर में खेती की जमीन को लेकर गगन यादव और हमीद हसन के बीच वर्ष 2006 से विवाद चल रहा है। हाईकोर्ट ने कुल 23 एकड़ में 11 एकड़ जमीन को विवादित माना। वहीं से इस 12 एकड़ जमीन पर सिविल कोर्ट ने हामिद हसन को कब्जा दिलाने का आदेश दिया था और इसी आदेश का पालन कराने को प्रशासनिक अमला पहुंचा था। वहीं कोर्ट की इस मामले में 19 अप्रैल को सुनवाई है। उसके पहले प्रशासन को कब्जा दिलाने के लिए कहा गया है, पर विवाद के चलते कब्जा नहीं दिलाया जा सका। प्रशासन के द्वारा पूरे घटनाक्रम की वीडियोग्राफी भी कराई गई। विवाद के दौरान राकेश सैनी, भाजपा नेता श्रीराम शुक्ला सहित अन्य लोग भी मौके पर पहुंचे थे।